गाइज अगर आप अपने किसी भी photos और videos को हमेशा के लिए save करके रखना चाहते हो, वो भी free में, तो फिर मैं आपको google photos application recommend करूंगा, क्योंकि ये एप्लीकेशन हमें google प्रोवाइड कराता है और साथ ही ये एप्लीकेशन काफ़ी ट्रस्टेड और एक सिक्योर एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन में आपके किसी भी डाटा का जो है मिसयूज़ नहीं होता। तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच करना। तो हे व्हाट्सअप गाइज, मैं सोनू और आप हो only about technology YouTube channel पर। तो चलो वीडियो शुरू करें। Photos और videos हमेशा के लिए save रखने के लिए गाइस प्ले स्टोर से आपको जो है सबसे पहले ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, google photos. एंड जैसे ही आप इसे ओपन करते हो तो आपके सामने जो है परमिशन का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको जो है परमिशन को अलाउ कर देना है। एंड उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, do not backup and turn on backup. यानी कि अगर आप टर्न ऑन बैकअप पर क्लिक करते हो तो आपके फ़ोन में जितनी भी photos है और videos है, और जैसे ही आप न्यू photos क्लिक करते हो और videos क्लिक करते हो तो वो जो है ऑटोमेटिकली आपके google photos में हमेशा के लिए सेव हो जाएंगी। एंड ये जो ऑप्शन है do not backup, इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है आपको खुद से मैनुअली जो है photos और videos को google photos में save करना पड़ेगा। तो उससे पहले गाइज मैं आपको बताया तो आपको जो है इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी अकाउंट है यहाँ पर शो हो जाएंगे। आपको कोई भी एक अकाउंट चूज़ कर लेना है जिसमें आप जो है अपने photos और videos को हमेशा के लिए save रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर जो अपना सेकंड अकाउंट को जो है चूज़ कर लेता हूँ। एंड गाइज मैंने आपको बता दिया यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली जो आपके photos videos save होंगे और यहाँ पर जो आपको मैनुअली खुद से photos video save करना पड़ेगा। तो मैं जो है इस पर क्लिक कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज आप देख सकते हो आपके मोबाइल में जितने भी photos और videos save होंगे वो आपके सामने जो है google photos में आ जाएंगे। एंड गाइज आप देख सकते हो ये जितने भी photos और videos है ये जो google photos पर save नहीं है, ये अभी इसलिए शो हो रहे हैं क्योंकि आपके जो फ़ोन में अभी ये वाले photos अभी अवेलेबल है। गाइज मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो है मैनुअली खुद से photos और videos कैसे save रखने हैं google photos के अंदर। तो सपोज करो गाइज इनमें से जो है आपकी कोई भी एक जो है इंपॉर्टेंट photo है, आप जैसे इस पर क्लिक करते हो ये आपकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट photo है, आप जो है इसे जो है हमेशा के लिए save रखना चाहते हो google photos में। तो आपको क्या करना है, आपको इस photo को ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको शेयर वाला ऑप्शन मिल जाता है, आपको जो इस पर क्लिक कर लेना है। एंड जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो फर्स्ट टाइम परमिशन का ऑप्शन आ जाता है, आपको जो है इसको अलाउ कर देना है। एंड यहाँ से जो आप इसको शेयर भी कर सकते हो, लेकिन आपको जो है photos को हमेशा के लिए save रखना चाहते हो तो आपको क्या करना है, उसके लिए आपको जो है मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर जो है आपको एक google photos का ऑप्शन मिल जाता है। गाइज आप देख सकते हो अपलोड टू photos, जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर आपको फाइल की साइज़ दिखा देता है एंड यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हो तो उसके बाद गाइज आप देख सकते हो ये photo अपलोड हो रही है। एंड गाइज जो photos है सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है और ये जो है आपके google photos में हमेशा के लिए save हो चुकी है। एंड अगर आप जैसे ही अपने किसी और फ़ोन में अपना gmail अकाउंट लॉगिन करते हो और google photos के अंदर अपना gmail अकाउंट लॉगिन करते हो, यही वाला जो आपने google photos में लॉगिन करा है, तो वहाँ पर जो आपकी ये photo जो आ जाएगी, लेकिन बाकी photos और videos नहीं आएंगे जब तक आप जो है मैनुअली खुद से अपलोड नहीं करते। तो यहाँ पे आपको जो है जितनी भी photos आपकी जो अपलोड करनी है वो आप कर सकते हो। उसके बाद आपके दूसरे फ़ोन में जैसे ही आप लॉगिन करते हो तो आपको सारी photos है अवेलेबल हो जाएंगी।
इसी के साथ गाइज मैं इसकी जो सभी सेटिंग है वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको जो है कॉर्नर में यहाँ पर जो आपकी प्रोफाइल आपको मिल जाती है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, फोटो सेटिंग। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है बैकअप एंड सिंक का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो ये मैंने ऑप्शन आपको ऑलरेडी बता दिया, अब मैं आपको जो है फिर से बता देता हूँ। आप जैसे इसको एनेबल कर देते हो और यहाँ पर जो आपको जो है यहाँ पर एक अकाउंट चूज़ करना पड़ेगा फिर से। तो मैं जो अपना सेकंड वाला अकाउंट चूज़ कर लेता हूँ जिसमें मुझे फ़ोटो हमेशा के लिए सेव रखना चाहता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ एंड उसके बाद गाइज आप देखते हो तो यहाँ पर आपको जो काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो बैकअप ऑन एंड सिंक ये जो ऑप्शन है गाइज, इसको जैसे आप एनेबल करते हो तो यहाँ पर जो आपके जो photos videos है, जैसे ही आप न्यू न्यू फोटो क्लिक करते हो और वीडियो शूट करते हो वो ऑटोमेटिकली आपके google photos में सेव हो जाएंगी हमेशा के लिए। एंड जैसे ही आप किसी और फ़ोन में आप अपना gmail अकाउंट लॉगिन करते हो वही वाला जिसमें आपने photos सेव किए हैं, तो दूसरे फ़ोन में भी आपको जो है आपका सारा डाटा google photos के अंदर मिल जाएगा सेव। एंड जैसे आप इसे डिसेबल कर देते हो तो यहाँ पर आपको खुद से मैनुअली photos को सेव करके रखना पड़ेगा। तो मैं इसको एनेबल कर देता हूँ एंड इस पर क्लिक करके आपको गाइस अगले ऑप्शन भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर google आपको पंद्रह जीबी तक फ्री स्टोरेज प्रोवाइड कराता है। यहाँ पर आपको जो है पंद्रह जीबी तक आप photos और videos को सेव करके रख सकते हो। इसका जो है google आपसे कोई चार्ज नहीं लेता। अगर गाइज आपको जो है इससे ज़्यादा स्टोरेज चाहिए तो उसके लिए जो आपको जो है परचेज करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको परचेज का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हो तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने जो है काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पर आपको मंथली और एनुअली प्लान का ऑप्शन मिल जाता है और आपको मंथली प्लान चाहिए तो आप ले सकते हो। यहाँ पर आपको एक सौ तीस रुपये में सौ जीबी का स्पेस जो है मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको दो सौ दस का भी जो है मिल जाता है, उसमें जो आपको दो सौ जीबी का स्टोरेज मिल जाता है फ्री। एंड गाइज अगर आपको एनुअली प्लान चाहिए यानी कि ईयरली प्लान चाहिए तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है तेरह सौ का फर्स्ट प्लान मिल जाता है हंड्रेड जीबी का। तो यहाँ पर जो आपको हंड्रेड जीबी मिल जाती है तेरह सौ रुपये में। एंड नीचे गाइज आपको जो है अपलोड साइज का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है क्वालिटी का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि जब आप दूसरे फोन में अपनी आईडी को लॉगिन करके अपनी photos को सेव करोगे तो वो आपको किस क्लियरिटी में चाहिए, आप इस पर जो है ओरिजिनल पर क्लिक कर लेंगे एंड इसको जो है सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो आपकी जो photos है वो ओरिजिनल क्वालिटी में आपको मिल जाएगी। एंड उसके बाद आपको मोबाइल डाटा यूजेस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है डेली लिमिट फॉर बैकअप का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है कितनी एमबी तक यूज करना है। यहाँ पर अगर आप तीस एमबी सेट कर देते हैं तो आपका जो है मोबाइल डाटा है वो तीस एमबी तक जो है आपकी photos को सेव करेगा। एंड यहाँ पर आप जो है इसको अनलिमिटेड भी कर सकते हो। एंड अगले ऑप्शन में आपको बैकअप डिवाइस फोल्डर्स मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने आपके मोबाइल में जितने भी फोल्डर्स बने हुए हैं वो आपको शो हो जाएंगे। एंड जैसे ही आप इसको एनेबल कर देते हो तो इस फोल्डर के जितने भी photos है वो आपके जो ऑटोमेटिकली आपके google photos में सेव हो जाएंगे हमेशा के लिए। एंड मैं इसको जो है यहाँ से बैक कर देता हूँ एंड मैं यहाँ से फिर से बैक कर देता हूँ। एंड बाकी ऑप्शन को आप जो है डिफॉल्ट ही रहने देना, मैं इसको बैक कर देता हूँ। एंड इसी के साथ ही गाइज मैं आपको जो है google photos का एक इंटरेस्टिंग फीचर भी बता देता हूँ। आप जैसे किसी भी फोटो पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है एडिट का ऑप्शन मिल जाता है और आपको जो है यहाँ पर एक लेंस का ऑप्शन भी मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो एंड यहाँ पर आप कंटिन्यू करते हो तो यहाँ पर आपको जो है ट्रांसलेट, टेक्स्ट, सर्च, शॉपिंग आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। आप इस पिक को जो है सर्च भी कर सकते हो, तो यहाँ पर आपको जो है रिजल्ट दिखा देगा। एंड इसी के साथ आप टेक्स्ट पर जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पर इसका जो टेक्स्ट है आप कॉपी कर सकते हो। एंड यहाँ पर जो है इस इमेज का जो टेक्स्ट है वो आप जो है ट्रांसलेट भी कर सकते हो। तो गाइज आप देख सकते हो ये जो इंग्लिश का टेक्स्ट है वो हिंदी में कन्वर्ट हो चुका है। एंड मैं इसको यहाँ से जो है बैक कर देता हूँ। एंड नीचे आपको अगले ऑप्शन में सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे आपको फेवरेट का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि जैसे ही आप किसी भी फोटो पर क्लिक करते हो और यहाँ पर आपको जो है एक स्टार का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे ही इस स्टार पर क्लिक करते हो तो ये जो आपकी फोटो है ये स्टार कैटेगरी में चली गई है। गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइज आप देख सकते हो ये वही फोटो जो मैंने अभी अभी फेवरेट में डाला है। एंड नीचे आपको जो है रिसेंटली एडिट का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि जितने भी फोटो आपने रिसेंटली में जो ऐड किए हैं google photos में वो आपको जो है शो हो जाएंगे। मैं इसको बैक कर देता हूँ। एंड नीचे आपको जो है स्क्रीनशॉट का फोल्डर मिल जाता है, यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी स्क्रीनशॉट लिए हैं वो आपको शो हो जाएंगे। एंड इसके नीचे आपको videos को मिल जाता है, जितने भी videos आपके फ़ोन में वो आपको जो इस फोल्डर में शो हो जाएंगे। एंड ऐसे ही आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको जो एक फोटो स्कैन का ऑप्शन भी मिल जाता है। आप इस जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो इस पर क्लिक करना होगा। एंड यहाँ पर आप डेमो देख सकते हो गाइज, आपको कुछ इस तरीके से जो है इमेज को स्कैन करना होगा। एंड उसके बाद आपको जो है उस इमेज का जो है रिजल्ट मिल जाएगा। एंड मैं इसको जो है बैक कर देता हूँ। एंड इसके नीचे जो आपका सेव क्रिएशन का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हो और इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ पर जो है मूवी भी बना सकते हो, आप जो है इमेज की एनिमेशन भी बना सकते हो। तो गाइज मैं आपको जो है एक एनिमेशन बनाकर भी दिखा देता हूँ। मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ एंड यहाँ पर जो है कुछ photos को चूज़ कर लेता हूँ एंड इसको जो है क्रिएट पर क्लिक कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज आप देख सकते हो एनिमेशन जो है बन चुका है। मैं इसको जो है बैक कर देता हूँ। एंड गाइज यहाँ पर जो आप मूवीज़ भी बना सकते हो। मैं इस पर जो है प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ। एंड यहाँ पर जैसे ही प्लस वाले आइकन पर फिर से क्लिक करता हूँ, यहाँ पर जो है मुझे कुछ photos को चूज़ कर लेना है। एंड उसके बाद जो है क्रिएट पर क्लिक कर लेना है। गाइज आप देख सकते हो जितने भी फोटो मैंने सेलेक्ट किए थे उनकी जो है मूवीज़ बन चुकी है। यहाँ पर मैं जो यहाँ पर जो इसको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। आप यहाँ से जो है इसका म्यूज़िक भी चेंज कर सकते हो। एंड मैं जो इसको बैक कर लेता हूँ यहाँ से। एंड नीचे गाइज आपको सिनेमैटिक photos का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर जो आपकी जितनी भी सिनेमैटिक photos है वो आपको जो है कैटेगरी में बढ़ जाएगी। मैं इसको जो है बैक कर लेता हूँ। एंड इसके बाद गाइज आपको जो है शेयरिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है दो ऑप्शन मिल जाते हैं, create shared album and share with partner. यानी कि आप जो यहाँ पर एक एल्बम भी क्रिएट कर सकते हो। एंड जो एल्बम आप यहाँ पर क्रिएट करोगे तो उसको जो है आप यहाँ से डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हो अपनी फ्रेंड को या किसी भी पार्टनर को। तो गाइज एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर जो है एक एल्बम आपको बनाकर दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर गेमिंग टाइप कर देता हूँ। एंड उसके बाद गाइज आपको जो यहाँ पर प्लस वाला आइकन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है कुछ photos ऐड करना होगा।
जो भी आप इस एल्बम में रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर चार photos को सिलेक्ट करके ऐड पर क्लिक कर देता हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हो ये एल्बम बन चुकी है और यहाँ से जो मैं इस एल्बम को डायरेक्टली शेयर भी कर सकता हूँ अपने पार्टनर के साथ। एंड शेयर करने के लिए गाइज़ मुझे इस पर क्लिक करना होगा। एंड यहाँ से जो मैं इसे डायरेक्टली कहीं पर भी शेयर कर सकता हूँ। तो मैं इसको जो यहाँ से बैक कर लेता हूँ। एंड अगला ऑप्शन आपको मिलता है शेयर विद पार्टनर। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो और यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते हो तो गाइज़ यहाँ पर आपको जो है एक ईमेल एड्रेस सेलेक्ट करना होगा जिसके साथ आप जो है अपनी photos और videos को शेयर करना चाहते हो। यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पर आप जो भी ईमेल सेलेक्ट करते हो, यानी कि जिस भी पार्टनर की ईमेल सेलेक्ट करते हो, उससे होगा क्या, जो भी आपने एल्बम बनाया तो वो यहाँ से जो आप डायरेक्टली शेयर कर सकते हो अपने पार्टनर के साथ में। तो मैं इसको जो यहाँ से बैक कर लेता हूँ। अगला ऑप्शन आपको लाइब्रेरी का मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको टॉप पर चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है फेवरेट का। गाइज मैं इसको जो है ऑलरेडी बता चुका हूँ। जो भी इमेज आप फेवरेट में रखते हो तो यहाँ पर जो शो हो जाएंगी। एंड अगला ऑप्शन आपको मिलता है यूटिलिटीज़ का। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो गाइज ये ऑप्शन भी मैंने आपको जो है बता दिया है, ऐड पार्टनर अकाउंट। यहाँ पर आप अपने पार्टनर का अकाउंट ऐड करके अपनी photos और videos को शेयर कर सकते हो। तो मैं इसको यहाँ से बैक कर लेता हूँ। एंड उसके बाद आपको आर्काइव का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप अपने डाटा को जो है आर्काइव में रख सकते हो प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके। तो मैं इसको जो है बैक कर लेता हूँ। एंड अगला ऑप्शन आपको मिलता है बिन का, यानी कि जो भी आप अपनी photos को डिलीट करते हो google photos में से, वो आपके बिन में आ जाती है। यहाँ से आप जो अपनी फ़ोटो को रिस्टोर भी कर सकते हो, वापस से अपने डिवाइस में ला भी सकते हो। तो मैं इसको जो है बैक कर लेता हूँ। नीचे आपको जो है पर्टिकुलर फोल्डर मिल जाते हैं। आपको जो है आपके कैमरे का फोल्डर मिल जाता है एंड आपको जो है व्हाट्सअप का फोल्डर मिल जाता है। एंड नीचे आपको क्रिएट का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो, यहाँ पर गाइज आप खुद से जो है अपना एक फोल्डर बना सकते हो या उसे आप एल्बम भी कह सकते हो। फॉर एग्जाम्पल गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर गेमिंग लिख देता हूँ एंड उसके बाद जो है मुझे यहाँ पर सेलेक्ट फोटो पर क्लिक करना होगा। एंड उसके बाद जो भी photos आप इस फोल्डर में रखना चाहते हो तो गाइज उसको जो है आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जो है गेमिंग की photos को सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद इसको जो है ऐड कर लेता हूँ। एंड गाइज आप देख सकते हो ये फोल्डर बन चुका है। मैं इसको जो है बैक कर लेता हूँ यहाँ से। गाइज आप देख सकते हो स्क्रीन पर जो है एक फोल्डर बन चुका है गेमिंग के नाम से। मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो मेरी गेमिंग की photos आ जाएंगी। मैं इसको जो यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइज आप बहुत सारे फोल्डर्स बना सकते हो पर्टिकुलर, जो भी आपके डॉक्यूमेंट का या किसी का भी। तो बस इसी तरीके से आपको जो है इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है और आपकी जितनी भी photos और videos है वो आप जो है इस एप्लीकेशन में save करके रख सकते हो हमेशा के लिए। तो फिर बस आज की video में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग videos के लिए मेरा चैनल subscribe करें। तब तक के लिए good bye and take care.